Hello everyone, welcome back my channel creative fashion hub Neelam Maurya. हम आज हम आपको वूलन ब्लाउज की कटिंग करना सिखाएँगे, जिसके लिए मैंने वन मीटर फैब्रिक लिया हुआ है, क्योंकि वूलन ब्लाउज की लेंथ और स्लीव लेंथ एक्स्ट्रा होती है, इसलिए मैंने इसका वन मीटर फैब्रिक लिया हुआ है। वैसे हम बेसिक ब्लाउज़ जो बनाते हैं वो हमारा 80 सेंटीमीटर में बनके कंप्लीट हो जाता है, क्योंकि उस ब्लाउज़ की लेंथ और स्लीव की लेंथ कम होती है, इसलिए हमारा 80 सेंटीमीटर में बनके रेडी हो जाता है। इसके लिए मुझे वन मीटर फैब्रिक लिया है मैंने, और फैब्रिक को मैंने टू फोल्ड में रखा है और उसको अच्छे से स्प्रेड कर लेना है। और फिर सबसे पहले हमको ब्लाउज़ की लेंथ चाहिए। ब्लाउज़ की लेंथ हमको रेडी सेवनटीन इंचेस चाहिए, इसलिए मैंने वन पॉइंट फाइव इंच इसमें एक्स्ट्रा लिया हुआ है। एटीन पॉइंट फाइव इंचेस हमको इसकी लेंथ चाहिए। इस तरीके से मार्किंग टिक कर लेना है हमको। फिर इसका हमें क्रॉस बैक चाहिए। क्रॉस बैक है हमारा फोर्टीन इंचेस। फोर्टीन इंचेस का हाफ सेवन इंचेस पे हमें क्रॉस बैक का मार्किंग कर लेनी है। फिर जितना हमें क्रॉस बैक लेना होता है उतना ही हम आर्म होल लेते हैं। उस तरीके से हमने सेवन पे सेवन इंचेस का आर्म होल राउंड कर लिया है। और फिर हमको चेस्ट का चाहिए, चेस्ट का मार्किंग करनी होती है, तो चेस्ट है हमारी फोर्टी इंचेस। फोर्टी इंचेस को फोर से डिवाइड करेंगे तो टेन इंचेस आएगा। टेन इंचेस पे हम चेस्ट का मार्किंग करेंगे और उसमें टू इंच हम एक्स्ट्रा ऐड करेंगे मार्जिन के लिए। फिर हमको वेस्ट पे मार्किंग करनी है, तो वेस्ट है हमारी थर्टी टू इंचेस, उसका फोर से डिवाइड करेंगे तो एट इंचेस हमारा आएगा। एट इंचेस में वन इंच हमें डार्ट के लिए ऐड करना है और इसमें वन पॉइंट फाइव इंचेस हम स्लीव मार्जिन लेंगे। इस तरीके से हमारा ten point five inches total waist की लेंथ होगी। और हम इसको स्टिचिंग वाली लाइन को स्टिचिंग वाली लाइन से मैच करेंगे और मार्जिन वाली लाइन को मार्जिन वाली लाइन से स्टिच करेंगे और शोल्डर से हाफ इंच हम डाउन करेंगे, मार्किंग करेंगे। हम आर्म होल राउंड को ड्रॉ कर देंगे। इस तरीके से आर्म होल का राउंड का शेप दे देंगे इस तरीके से। और ये हमारा बैक पार्ट है। सबसे पहले हम बैक पार्ट कट करते हैं और मेरी साइड फोल्डेड है। फिर हमको इसका नेक बनाना है, तो नेक की ब्रीथ है थ्री इंचेस और नेक की लेंथ भी है थ्री इंचेस। इस तरीके से हमें थ्री थ्री इंच का बॉक्स बना लेना है। फोर्थ साइड से थ्री थ्री इंचेस हमको लेना है और इसका एक बॉक्स बना लेना है इस तरीके से। और अब हम इसको भी राउंड कर देंगे, नेक को भी राउंड कर देंगे इस तरीके से। और अब हमको चाहिए डार्ट। अब हम इसमें डार्ट लगाते हैं। डार्ट लगाने के लिए हमको चाहिए होता है बस्ट पॉइंट। तो बस्ट पॉइंट जितना हमारा चेस्ट होता है, चेस्ट को फोर से डिवाइड करते हैं तो फोर्टी इंचेस है हमारी चेस्ट, उसमें टेन इंचेस, टेन इंचेस में वन इंच प्लस करते हैं। इस तरीके से इलेवन इंचेस पे हमें डार्ट लगानी होगी और उस साइड से हम थ्री पॉइंट फाइव इंचेस पे लेंगे। इस तरीके से थ्री पॉइंट फाइव इंचेस पे उस साइड से कप फैब्रिक को लेते हुए, और जितना हमारा हमने अभी इलेवन इंचेस को के बाद जितना भी हमारा लेंथ बचेगी उसी की हमको डार्ट लगा दें। डार्ट हमें half half inch both side इस तरीके से स्टिच कर, मार्किंग कर लेनी है और डायगोनल मैच कर देना है बोथ साइड। ये टोटल हमारी वन इंचज़ की डाट बन के रेडी होगी इस तरीके से। और हमको ये देख लेना है कितना हमारा वेस्ट पे है, मार्क कर लिया मैंने। और अब हमको इस तरीके से कटिंग करनी है, इस तरीके से हमको कटिंग करनी है, एज इट इज़ कट कर देना है हमको। और हमारी बैक पार्ट की ऑलमोस्ट कटिंग कंप्लीट हुई। अच्छे से हमें फैब्रिक को पकड़ते हुए करना है, कटिंग करनी है। चाहे तो आप पिन भी लगा सकते हैं और आप एडजस्ट कर सकते हो, तो ऐसे ही हैंड को रखते हुए कटिंग कर सकते हैं। और ये हमारे बैक पार्ट की कटिंग कंप्लीट हुई। अब हमको ये जो हमारा बचा हुआ फैब्रिक है इसी पे हमें अपने बैक वाले पार्ट को प्लेस कर देना है। इस तरीके से अच्छे से एडजस्ट कर देना है, अच्छे से और आराम से स्प्रेड कर देना है फैब्रिक को। इस तरीके से फैब्रिक को अच्छे से एडजस्ट कर देना है। इसका नेक और शोल्डर में ही थोड़ा सा चेंजेस होगा, बाकी तो सब हमें एज इट इज़ ही कट करना है। इस तरीके से ही हमें एज इट इज़ कट करना है, बस शोल्डर और नेक में चेंजेस हो, चेंज होगा। इस तरीके से हम पहले से मार्किंग कर लेते हैं ताकि हमको पता रहे हमारा बैक का शोल्डर कितना है और हमको फ्रंट में थोड़ा सा एक्स्ट्रा डीपनेस देनी होती है। और जो हमें एज इट इज़ कट करना है पहले हम उसको कट कर लेते हैं। जितना पार्ट हमको एज इट इज़ कट करना है पहले, ये हमारा ओपन साइडेड है और अंदर की साइड हमारा राइट साइड है। इस तरीके से हम पहले कट कर लेते हैं। अब हम इस पर शोल्डर भी कट कर लेते हैं और हमको नेक थोड़ा सा कट कर लेना है, इससे हमको ये पता रहेगा हमारे दोनों नेक की ब्रेथ सेम रहेगी। इस तरीके से थोड़ा सा नेक कट कर लेना है हमको। और अब हमको आर्म होल पे जो फैब्रिक को हटा देना है। अब जो हमने आर्म होल पे जो हमको एक्स्ट्रा डीपनेस देनी होती है फ्रंट वाले पार्ट में, इस तरीके से हमको आर्म होल पे हाफ इंच की या सेवन पॉइंट फाइव इंच की हमको डीपनेस देनी है। अब हमें नेक, नेक हमारा फ्रंट है फोर इंचेस का, फोर फोर इंच का हमें ये हमारी ब्रीथ रहेगी थ्री इंचेस। इस तरीके से हमें बॉक्स बना लेना है और फिर इसका राउंड नेक का शेप लगा देना है इस तरीके से। और हमारे शोल्डर में भी अगर थोड़ा बहुत कुछ भी शेपिंग में है तो उसे भी अच्छे से शेप ड्रॉ कर लेनी है और फिर हमको इसे कट कर देना है।
अच्छे से फैब्रिक को पकड़ते हुए, क्योंकि ये हमारे टू पार्ट्स हैं इसलिए, और ओपन साइडेड है इसलिए हमें अच्छे से पकड़ते हुए इसको कट कर देना है। और अब हमें नेक को भी कट कर देना है। और इस तरीके से हमारा फ्रंट पार्ट कट हो गया। फ्रंट पार्ट हमारे दो होते हैं, ओपन साइड होते हैं, फ्रंट साइड ओपन होते हैं। और अब हमें सबसे पहले लगानी है डार्ट। तो जो डार्ट है हमारी, सबसे पहले हम लगाएंगे जिस साइड हम बटन पट्टी के लिए पट्टी लगाते हैं वो वाली डार्ट लगाएंगे। उसको लगाने के लिए सबसे पहले हमको जो हमारा चेस्ट होता है, चेस्ट को फोर से डिवाइड करेंगे। फोर से जो भी डिवाइड करेंगे तो टेन इंचेस आएगा हमारा, फोर्टीन इंचेस है, उस अकॉर्डिंग इस तरीके से हम लगा देंगे। और ये डार्ट हम टू पॉइंट फाइव इंचेस की लेंथ इसकी रहेगी, टू पॉइंट फाइव इंचेस पे इस तरीके से ये डार्ट रहेगी हमारी। और सेकंड डार्ट जो हमारी रहेगी वो वेस्ट साइड से रहेगी। तो इस तरीके से इस साइड से हम थ्री पॉइंट फाइव इंचेस पे पहले एक मार्किंग करेंगे इस तरीके से थ्री पॉइंट फाइव इंचेस की। फिर इसकी लेंथ हम उतनी लेंगे जो हमने ये जो फर्स्ट वाली डार्ट लगाई है इसमें और ये वेस्ट वाली डार्ट में टू इंचेस का, ये टू इंचेस का डिफरेंस होना चाहिए, टू इंचेस या वन पॉइंट फाइव इंचेस का डिफरेंस होना चाहिए। उसके अकॉर्डिंग हम ये वेस्ट वाली साइड की डार्ट की लेंथ लेते हैं। अब हमको इसको both side half half inch की मार्किंग करनी है, क्योंकि हमको वन इंच की डार्ट लगानी है ना, इसलिए हमको both side half half inch. और अब इसको हम डायगोनल मैच कर लेंगे इस तरीके से, दोनों साइड से मार्किंग कर लेंगे इस तरीके से। अब हम लगाएंगे थर्ड डार्ट। थर्ड डार्ट हम उस तरीके से लगाते हैं जैसे ये हमारा आर्म होल जो राउंड है उसका जो, जो भी हमारा इसका कर्विंग से डीपनेस जहाँ होती है वहीं पे हम इसको लेते हैं। और इसकी जो लेंथ होती है वो डार्ट की रहेगी थ्री इंचेस। और इसको बोथ साइड टू बॉक्स या हाफ हाफ इंच का मार्जिन इसका भी रखते हैं और इसको डायगोनल मैच कर देंगे बोथ साइड, इस साइड से इस तरीके से हम मैच कर देंगे। और अब हम ये जो हमने जो फर्स्ट डार्ट लगाई थी इसमें हमने मार्जिन नहीं लिया, तो जो डार्ट लगाने के लिए उसको भी हम इस तरीके से टू टू बॉक्स का करते हुए डायगोनल मैच कर देंगे। इस तरीके से फर्स्ट डार्ट हमारी कंप्लीट है। अब हमको थर्ड डार्ट लगानी है इस साइड से, तो इस साइड से हम नीचे वेस्ट साइड से थ्री इंच या थ्री पॉइंट फाइव इंचेस पे एक मार्किंग लगाएंगे और इसकी लेंथ हम उतनी लेंगे जिस जैसे हमने बोला था सारी डार्ट में हमारा टू इंच या वन पॉइंट फाइव इंचेस का गैप होना चाहिए। उसी तरीके से इसकी उतना ही गैप लेते हुए इसकी हम लेंथ ले लेंगे। इसका कोई एक्यूरेट मेज़र नहीं है, यही मेज़र है कि सबका टू टू इंचेस गैप होना चाहिए। और इस तरीके से इसको भी डायगोनल मैच कर देना है। इसका भी half half inch both side fabric को लेते हुए और मैच कर देना। इस तरीके से हमारी ये लग गई। अब इसको फैब्रिक को हमको अदर साइड टर्न कर देना है और अच्छे से फैब्रिक को एडजस्ट कर देना है। नेक्स्ट पार्ट पे अच्छे से एडजस्ट कर देना है, बिल्कुल बराबर से शोल्डर, वेस्ट और आर्म होल सब कुछ अच्छे से हमको सेट कर देना है बिल्कुल बराबर से। और सेट करने के बाद सेट करने के बाद जहाँ जहाँ हमने डार्ट लगाई है उस वहाँ हैंड से इस तरीके से टैप टैप कर देंगे तो अदर साइड भी हमारी जो डार्ट्स हैं वो प्लेस हो जाएँगे और हमको दूसरे साइड हमको डार्ट की मार्किंग नहीं करनी होगी, वो ऑलरेडी इस तरीके से प्लेस हो जाएँगी। इस तरीके से हमारी दोनों साइड प्लेस हो गई। अब हम इसका जो जो बटन पट्टी जो लगाते हैं उस साइड हमको मार्किंग कर लेने की हमको जो स्ट्रिप है वो कितनी बड़ी लगानी है। ये है फिफ्टीन इंचेस, फिफ्टीन इंचेस हैं तो वन इंच हमको एक्स्ट्रा स्ट्रिप लेनी होगी। अब हम जो हमारा बैक पार्ट है उसमें हमने एक साइड तो डार्ट लगा लिए, सेकंड डार्ट हम लोग को प्लेस करनी है। इसी तरीके से हमको इसको भी अच्छे से फैब्रिक को एडजस्ट कर लेना है, शोल्डर मैच कर लेने हैं और इस तरीके से अच्छे से मैच करते हुए इसको भी जो हमारी डार्ट है उस पर टैप टैप कर देना है। इस तरीके से टैप टैप कर देंगे, अदर साइड ये भी प्लेस हो जाएगी, दोनों साइड हमारी ये डार्ट प्लेस हो गई। अब हमको इसको हटा के रख देना है और अब हमको करनी है स्लीव की कटिंग। तो स्लीव की कटिंग के लिए फैब्रिक लिया है हमने, फैब्रिक लिया है ये फोर फोल्ड में, मेरी साइड ओपन साइडेड है और ऊपर जो साइड है वो क्लोज साइडेड है। इस स्लीव्स की लेंथ रहेगी सिक्सटीन इंचेस। सिक्सटीन इंचेस में हमको one point five inch fabric को एक्स्ट्रा लेना है, वो हमारा फोल्डिंग में जाएगा इस तरीके से। तो हम यहाँ पे seventy seventeen point five inch extra मतलब इतनी फैब्रिक पे हम मार्किंग करेंगे इस तरीके से, ऊपर और नीचे दोनों साइड हम सेवनटीन पॉइंट फाइव इंचेस पे मार्किंग कर लेंगे। और इस तरीके से ये टू पॉइंट फाइव इंचेस पे इस तरीके से नीचे साइड से ओपन साइड से हम एक मार्किंग कर लेंगे। और फिर हम इसको जितने भी हमें स्लीव की लेंथ चाहिए उसको हम पहले स्ट्रेट कर लेंगे, स्ट्रेट मार्किंग कर लेंगे और इतने फैब्रिक को हम पहले कट कर लेंगे या मार्किंग कर लेंगे ओनली। और फिर हमने जो टू इंचेस पे किया था इस तरीके से टू इंचेस पे मार्किंग किया। फिर हमको इसको जिस तरीके से हम आर्म होल पे शेप देते हैं इस तरीके से आर्म होल के हमको शेप, शेप कर को कर्व लगा देना है इस तरीके से अच्छे से हमको आर्म होल की ये जो हमारी सेविंग होती है बैक सेव होती है। अब जो हम लगा रहे हैं ये फ्रंट सेविंग है। फ्रंट सेविंग जो होती है हमारी सेव होती है वो हाफ इंच की लगा सकते हैं या सेवन पॉइंट फाइव इंचेस की हम इस तरीके से आर्म होल की डीपनेस दे सकते हैं फ्रंट साइड की। और हमारा जो बॉटम है वो टेन इंचेस है और हाफ होगा फाइव इंचेस और इसमें टू इंच हम मार्जिन ऐड कर सकते हैं या वन पॉइंट फाइव इंचेस मार्जिन को ऐड करते हुए इस तरीके से हम इस तरीके से डायगोनल लाइन को लाइन को मैच कर देंगे, इस तरीके से मैच कर देंगे और हम स्लीव को कट कर लेंगे। सबसे पहले हम जो बैक शोल्डर का रहता है मार्किंग उसको कट करते हैं। इस तरीके से बैक शोल्डर की मार्किंग को हम पहले कट करते हैं और फिर हम ये जो बचा हुआ फैब्रिक है हमारा बॉटम साइड का, इस साइड को भी हम पहले कट कर देंगे।
बहुत हैंड से अच्छे से को हम कट करना है हमें, हैंड को रखते हुए। और ये देखिए हम लेंथ एक बार फिर से मार्किंग कर ले रहे हैं। तो इस तरीके से जितना हमारा जो मार्जिन है उस पर हम इस तरीके से मार्किंग कर लेंगे, जो हम जितना हमें फैब्रिक फोल्ड करना है। तो इससे ये होगा जब हम फैब्रिक को फोल्ड करेंगे बॉटम को तो हम इस तरीके से मार्किंग कर लेंगे और फिर हमको यहाँ पे कट लगा देंगे। जितना है हमारा हम कट लगा देंगे। कट लगाने से जब हम फैब्रिक को फोल्ड करेंगे तो बहुत ईजिली हमको पता रहेगा कि हमको इतना इतना फैब्रिक फोल्ड करना है। इस तरीके से टू फोल्ड करना होगा हमको फैब्रिक और हमारे कट के अकॉर्डिंग ही कर कर। अब हमें जो फ्रंट साइड का कर्व कटिंग करना होता है उस वो कट करना है। उसके लिए हमें ऊपर साइड से सिर्फ ओनली टू पार्ट्स को उठाना है। इस तरीके से ये राइट साइड है और इस तरीके से टू पार्ट को उठाते हुए जो हमने ये शेप लगाई है फ्रंट, इसको कट कर देना है। इस तरीके से इसको हमें कट कर देना है और ये हो गई हमारी स्लीव की कटिंग कंप्लीट। फ्रंट साइड जो बटन पट्टी के लिए स्ट्रिप हम जो लगाते हैं उसकी हमें कटिंग करनी है, तो उसके लिए ये मैंने फैब्रिक ले लिया है। ये हमारा टू फोल्ड फैब्रिक में है क्योंकि हमारा और फैब्रिक बचा नहीं, इतना ही बचा है, तो इसको हम कट करेंगे। तो इसकी जो वृत्त रहेगी हमारी वो थ्री थ्री इंचज़ पे हम मार्किंग कर लेंगे। इसकी वृत्त हमारी थ्री थ्री इंचज़ रहेगी और स्ट्रिप की लेंथ हमको चाहिए सिक्सटीन इंचज़, तो उसी के अकॉर्डिंग हमें इसकी डबल पे सिक्सटीन इंचज़ के अकॉर्डिंग इसकी हमें कट कर लेना है। इस तरीके से हम थोड़ा एक्स्ट्रा कट कर रहे हैं, बाद में वो हमारे कटिंग में निकल जाएगा। इस तरीके से हम की हमें इसकी लेंथ और ब्रेथ थ्री इंच की कट कर लेनी है इस तरीके से, और हमको यहाँ पे स्टिच कर लेना होगा, तभी हमारा फैब्रिक लंबा सा फैब्रिक हो जाएगा, पूरी स्ट्रिप हमारी हो जाएगी। और इसको टू फोल्ड करते हुए हमें एक स्टिच करनी होगी इस तरीके से। अब हमको दूसरी स्ट्रिप कट करनी है, वो हमारी स्ट्रिप होगी बटन, जिस साइड हमें बटन लगती है उस साइड की होगी। जिस साइड हमें बटन लगती है उस साइड की हमको स्ट्रिप चाहिए, स्ट्रिप की ब्रेथ चाहिए 2.5 इंचेस और लेंथ हमको 16 इंच ही चाहिए और इसकी सिर्फ ब्रेथ हमको 2.5 इंचेस पे चाहिए और इसके अकॉर्डिंग हम इसे कट कर लेंगे। इसको हम कट कर लेंगे। इसमें मैंने मार्किंग पहले से ही कर लिया था, बस आपको मेज़र करके दिखा दिया और हमने इसको कट कर लिया। और ये जो हमारा क्लोज साइड है इसको भी हमें कट कर लेना है, तभी ये हमारा ओपन होगा और हम इसको स्टिच करके 16 इंचज़ का फैब्रिक कर पाएंगे। इस तरीके से यहाँ हमें स्टिच करनी होगी, फिर हम इसको अपने फ्रंट पार्ट में अटैच कर पाएंगे इस तरीके से, जिस तरीके से दिखा रहे हैं। अब हमको चाहिए नेक की फिनिशिंग करनी है। हमको नेक की फिनिशिंग करने के लिए हमको और पट्टियाँ चाहिए। तो ये मैंने पहले से कुछ मार्किंग कर रखी है और आपको दिखाने के लिए मैं मार्किंग करके दिखाती हूँ। उसके लिए सबसे पहले हमें one, one inch two box की मार्किंग करनी है। विड्थ हमको इसकी वन इंच टू बॉक्स की इसकी विड्थ चाहिए। इस तरीके से फर्स्ट टाइम हमें एक मार्किंग करनी है और एक हमको लास्ट लास्ट साइड, साइड के लिए करनी है और एक मिड में इस तरीके से हमको one point two two box की वन इंच टू बॉक्स की करते हुए ऐसे इस तरीके से डायगोनल मैच कर लेनी है लाइन को, इस तरीके से लाइन को मैच कर लिया। अब इसी तरीके से हमको ये जितनी भी हमको नेक के फिनिशिंग के लिए हमको स्ट्रिप की नीड है उतनी हम कट कर लेंगे, बाकी फैब्रिक को हम एज इट इज़ रहने देंगे। इस तरीके से हम कट कर लेंगे अच्छे से फैब्रिक को पकड़ते हुए। और ये देखिए हमको फैब्रिक की थ्री स्ट्रिप में हमारा नेक फिनिश हो जाएगा, इसलिए हमने थ्री स्ट्रिप ले ली है। इस तरीके से मैं ले लिया और हमारे ब्लाउज की कटिंग कंप्लीट हुई है। और ये हमारे ब्लाउज का बैक पार्ट है और ये हमारा फ्रंट के दोनों पार्ट हैं और ये हमारा स्लीव है और ये हमारी बटन पट्टी के लिए स्ट्रिप्स हैं, फ्रंट दो स्ट्रिप्स हैं और ये हमारा नेक फिनिशिंग के लिए स्ट्रिप्स हैं। इस तरीके से हमारी ब्लाउज की कटिंग कंप्लीट हुई। इसकी स्टिचिंग मैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में करके दिखाऊंगी।